मैं कौन सी Cream लगाती हूँ, क्या है मेरे खूबसूरत चेहरे का राज। बहुत से कमेंट आते हैं, बहुत हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है कि दीदी आप अपने चेहरे पे क्या लगाते हैं। ना तो आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे हैं, ना झाइयाँ पड़ी हैं, ना झुर्रियाँ पड़ी हैं, बच्चा भी है आपका, किस तरह से आप इस उम्र में इतने ज़्यादा साफ चेहरे के मालिक हो। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज मैं आपको बताऊंगी कौन सी ऐसी Cream है जिसको आप अपने चेहरे पे लगाएंगे, बुढ़ापा आपसे कोसों दूर रहेगा। ना तो आपके चेहरे पे उम्र से पहले झुर्रियाँ पड़ेंगी, ना स्किन ढीली होगी, ना ही चेहरे पे झाइयाँ काले दाग धब्बे बनेंगे और ना ही आपके चेहरा रूखा सूखा बेजान रहेगा। स्किन ग्लो करेगी, चेहरे का रंग निखरेगा। अगर चेहरे पे टैनिंग पड़ गई है, धूप की वजह से काले काले दाग बन गए हैं, नाक पे, फेस पे, जिधर भी, ये Cream लगाने से वो भी सारे चले जाएंगे। बहुत साधारण सी, बहुत सस्ती आपको मैं Cream बताऊंगी, लेकिन काम वो आपके लिए कोई लाखों के प्रोडक्ट से ज़्यादा करेगा, क्योंकि जीवन बूटी, चेहरे की सुंदरता की बूटी लगा लीजिए आप उसको, जिसको आप अपने चेहरे पे लगाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन लंबे समय तक खूबसूरत रहेगी, जवान रहेगी। हो सकता है आपको किसी किसी को उस चीज़ के बारे में पता हो, पता भी होगा ज़्यादातर को, लेकिन इतना सीरियस नहीं पता होगा कि किस तरह से वो आपके लिए काम करती है। कभी आप उसको यूज़ करते होंगे, कभी यूज़ नहीं करते होंगे, इतना सीरियस नहीं लेते होंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, जितने भी बड़े सेलिब्रिटी हैं, कोई हीरो हीरोइन है, कोई भी है, जो भी बंदा जिसकी स्किन आप बहुत अच्छी देखते हैं कि फेस पे कोई दिक्कत ही नहीं है, हमारी तीस पार एज होती है, जगह जगह काले दाग बनने लगते हैं, झाइयाँ दिखती है, स्किन लूज होकर झुर्रियाँ बनने लगती है। कभी आपने किसी रिच पर्सन को, किसी अमीर इंसान को देखा कि उसकी स्किन इतनी ख़राब हो? पता है क्यों? क्योंकि वो स्किन की केयर करते हैं और जो मैं आपको बता रही हूँ वो तो ज़रूर लगाते हैं। एक बारी क्या हुआ, मैंने बीच में इस चीज़ को थोड़ा जो है हल्के में लेना स्टार्ट कर दिया था जब मेरा बेटा पैदा हुआ। उस टाइम पे होता है ना, हम छोटे बच्चे की माँ होते हैं, इतना सीरियस नहीं लेते हैं, रूटीन में पूरा घुस गई, ये काम किया वो किया, बच्चा रो रहा है संभाला, और स्किन का ध्यान रखना बंद कर दिया और फेस पे हल्की हल्की काले दाग झाइयों जैसा बनने लगा था। मैंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कहा ये लगाइए। मैंने कहा पहले लगाती थी, अब सीरियस नहीं लेती, नहा लिया वही बहुत बड़ी बात है, छोटा बच्चा है। बोले लंबे समय तक यंग रहना है, दाग धब्बे नहीं रखने हैं तो लगाइए। तो चलिए मैं आपको इंट्रोड्यूस कराती हूँ उस जीवन बूटी से। सुनते ही भाग नहीं जाना, हमें पता है कैसे लगाना है, क्या यूज़ करने का सही तरीका है, किस तरीके से आप सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पाते रहेंगे, ये यूज़ करेंगे बिना मेकअप किस तरह से खूबसूरत लगेंगे, पूरा जान के समझ के फिर जाना है आपने आज, ठीक है। फिर बार बार मत बोलना दीदी हमें कुछ अच्छा Cream बताइए अगर आपने ये स्किप करते हैं तो। तो दोस्तों मुझे सजेस्ट किया गया, बताया गया, मैं पहले भी करती थी, आप लगाइए सनस्क्रीन। सनस्क्रीन आपका बेस्ट फ्रेंड है, कितनी बार बोला है, हल्के में आप लोग ले लेते हैं। क्या होता है, 25 साल तक हमारी जब यंग एज होती है ना, हम नहीं भी लगाते तो इतना इफेक्ट हमारे शरीर पे, हम हमारे चेहरे पे नहीं पड़ता है। लेकिन जैसे जैसे 26, 27, 28, 30, 32 साल के होते हैं, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, चेहरे पे दाग धब्बे बनना स्टार्ट हो जाते हैं। धूप हमारी स्किन को और ज़्यादा इफेक्ट करती है। धूप पहले भी चेहरे पे पड़ती थी लेकिन उस टाइम पे इतने दाग नहीं देंगे क्योंकि हमारे चेहरे, हमारी बॉडी में सारे विटामिन वगैरह पूरे होते हैं, जिसकी वजह से हमारी जो मजबूत होती हैं सारी चीज़ें हमारी बॉडी में, तो हमारी बॉडी को धूप इतना इफेक्ट नहीं करती है। लेकिन धीरे धीरे शरीर पड़ता है कमज़ोर उम्र के साथ साथ धूप आपको ज़्यादा दिक्कत देगी, हर चीज़ आपको ज़्यादा दिक्कत देगी। तो आपने डेली, डेली मीन्स अगर आप घर पे रहते हैं, बाहर बिल्कुल आपका जाना नहीं होता है, थर्टी एस पी एफ वाला सनस्क्रीन लगाएं। अगर आप बाहर जाते हैं, डेली जाते हैं या फिर आपको मार्केट वार्केट जाना है, फिफ्टी एस पी एफ वाला सनस्क्रीन लगाएं। ये है लैक्मे का फिफ्टी एस पी एफ वाला सनस्क्रीन। आपको लैक्मे का ही नहीं लेना है, कोई भी सनस्क्रीन ले लें आप, कोई भी, या फिर आपके क्रीम में सनस्क्रीन है तो आप वो लगा सकते हैं, लेकिन सनस्क्रीन ज़रूर लगाना है। और ये एक मेरे पास मामा अर्थ का है और भी तीन चार बड़े हैं सनस्क्रीन। मैं हमेशा आपको सुबह में, मैं तो कहती हूँ जब सुबह में अपना चेहरा धोते हैं तभी आप लगा लीजिए सनस्क्रीन, उसके बाद, क्योंकि बाद में हमें याद कहीं भी हमने हो सकता है हम हम लेट नहाना करें, घर में फ्री रहते हैं तो काम वाम करने लग जाए और चेहरे पे इफेक्ट पड़ता है। चाहे आप अंदर हो जहाँ तक धूप की किरणें नहीं भी पहुँचती है घर में, फिर भी धूप की किरणें पहुंच ही जाती हैं आपकी स्किन को डैमेज करने के लिए। लंबे समय तक जवान रखेगी आपको सनस्क्रीन, सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। जितने भी प्रोडक्ट्स जो हैं सनस्क्रीन सबसे इम्पोर्टेंट है। सनस्क्रीन लगाइए, उसके बाद जो आपने मॉइस्चराइज़र लगाना है, what ever कोई आपने सीरम लगाना है, मेकअप लगाना है, कुछ भी लगाइए, पहले सनस्क्रीन सुबह में लगा लिया, मुंह धोने के बाद छः बजे सात बजे जब भी आप उठते हैं, ठीक है। उसके बाद से आपको कहीं बाहर जाना है, जैसे मान लो आपको बारह एक बजे अचानक से कहीं जाना पड़ जाए, वापस रिपीट कर सकते हैं। नहाने के बाद लगाइए, फिर उसके ऊपर से कुछ और लगाइए। और बाहर जा रहे हैं तो बिल्कुल से लगाइए फेस पे और अपने हाथों पे अच्छे से सनस्क्रीन अप्लाई करिए, ठीक है। और थोड़ा बहुत नहीं, अच्छी अमाउंट में लेके फिर आपने अच्छे से लगाना है। लगाने का तरीका अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो आपने अच्छे से अपने हाथ पे सनस्क्रीन लेना है इस तरह से, ठीक है, और इसको अपने फेस पे अप्लाई करना है। यही मैं हमेशा करती हूँ, जिस वजह से मेरे फेस पे काफ़ी जो है ग्लो रहता है, चेहरे पे काले दाग धब्बे झाइयाँ नहीं बनते। सिर्फ सनस्क्रीन ही रीज़न नहीं है, मैं साथ में डी I भी करती हूँ, अच्छे अच्छे फेस पैक लगाती हूँ और घर पे फेशियल करती हूँ, वो भी बिल्कुल इफेक्ट करते हैं आपकी स्किन को और निखारने में। लेकिन सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी स्किन लूज ना हो, टाइट रहे, ढीली ना पड़े, समय के साथ साथ आपका चेहरा खराब ना हो, ठीक है। तो ज़रूर आपने सनस्क्रीन लगाना। आपकी कोई भी उम्र है, मैं ये नहीं कह रही यहाँ पे कि आप 25 साल के हो उसके बाद ही आपने सनस्क्रीन लगाना है, चाहे आप 15 साल के हो, 18 साल के हो। आजकल तो बच्चों का सनस्क्रीन भी आ गया है, मामा अर्थ ने लॉन्च किया है, मैं अपने बेटे को लगाती हूँ। तो जो है सनस्क्रीन आपने ज़रूर अप्लाई करना है अपने फेस पे, अपने हाथ, चाहे आपका चेहरा लगा के सनस्क्रीन हल्का हल्का वाइट लगता है, लगने दीजिए, प्रोटेक्शन ज़रूरी है ताकि आपकी स्किन प्रोटेक्ट रहे सूरज की अल्ट्रावायलेट एरिस किरणों से, जो कि आपकी स्किन के अंदर जाके स्किन के कोलेजन टिश्यू को ब्रेक करता है, जिसका काम होता है स्किन को टाइट रखना, जिस वजह से हमारे चेहरे की स्किन ढीली पड़ने लगती है। तो ये बात एक तो आपने गांठ बांध लेनी है। दूसरी चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगी, रात को सोने से पहले डेली आपने जैसे अपना चेहरा, अपने हाथ पैर धोते ही होंगे, बिल्कुल नहीं धोते तो आज से स्टार्ट कर दीजिए धोना। उसके बाद से आपने लेना है मॉइस्चराइज़र। दिन में आपने सनस्क्रीन अप्लाई किया, ठीक है, रात को आपको मॉइस्चराइज़र लेना है, कोई भी अच्छी क्वालिटी का बढ़िया मॉइस्चराइज़र अच्छे से अपने हाथों पे, पैरों पे, फेस पे लगा के वॉश करने के बाद और फिर आपने सोना है ताकि स्किन के अंदर तक प्रॉपर स्किन हाइड्रेट हो, मॉइस्चर रहे। और रात को आपकी स्किन होती है रिपेयर मोड पे, आपकी स्किन को प्रॉपर मॉइस्चर मिले और अच्छे से हील होने में, अच्छा होने में। तो रात को कभी भी आपने जो है मॉइस्चराइज़र अवॉइड नहीं करना है। या अगर आप कोई अच्छी नाइट क्रीम लगाते हैं तो फेस पे आपने नाइट क्रीम अप्लाई कर लिया, हाथ पैरों पे अच्छी क्वालिटी का बढ़िया मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लिया। ये कुछ टाइम आप करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। हंड्रेड परसेंट आप ये बोलेंगे कि दीदी हमें तो बीस दिन में स्किन का कुछ का कुछ हो गया है। बिल्कुल होगा ये आपके साथ। कोई भी ब्रांड का जो आप अफोर्ड कर सकते हैं वो सनस्क्रीन आप लेंगे, आज ही लेंगे, ठीक है। अगर आप चाहते कि आपकी स्किन लंबे टाइम तक खूबसूरत रहे, क्योंकि कुछ और हमारे साथ लंबे समय तक रहे ना रहे, ये चेहरा हमारी पहचान ज़रूर रहेगी। सिर्फ खूबसूरती ही मैटर नहीं करती, मैं बिल्कुल मानती हूँ। कुछ लोग बोलेंगे दीदी सिर्फ सुंदरता ही सब कुछ नहीं होती, बिल्कुल मैं आपसे पहले ये चीज़ मानती हूँ, क्योंकि आपका मन भी अच्छा होना चाहिए और आपका चेहरा भी अच्छा होना चाहिए और आपके पास पावर भी होनी चाहिए। मैं तो कहती हूँ हर लड़की को कुछ ना कुछ करना भी ज़रूर चाहिए, सिर्फ सुंदरता के सहारे आप ज़िंदगी नहीं बिता सकते हैं। आपको थोड़ा बहुत जिस चीज़ की आपको नॉलेज है वो आपको काम करना चाहिए, अर्निंग करनी चाहिए। हर वुमन को अर्न करना बहुत ज़रूरी है सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए। नहीं भी करते हैं तो कोई बात नहीं, हमारे भाई हैं, पति हैं, सब है हमारे लिए, लेकिन अगर आप कर सकते हैं, पढ़े लिखे हैं या आपको कोई नॉलेज है, ज़रूर करिए, ठीक है। तो ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आया होगा। लाइक कर देना है जिनको भी ज़रूरत है, स्किन ख़राब होती जा रही है, सनस्क्रीन का सही से नॉलेज नहीं है, उनको शेयर कर देना ताकि वो भी अपने चेहरे को खूबसूरत बिना दाग धब्बे वाला और टाइट बना सके, वो भी लंबे समय तक। ओके, तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे एक और नए वीडियो के साथ कल। तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.